वैक्सीनेशन। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ आ गया है परीक्षा पे चर्चा 2024। चलो तनाव पर काबू पाते हैं, जीवन को उत्सव के रूप में मनाते हैं, परीक्षा पे चर्चा में आते हैं।
अपनी क्षमता, अपनी प्रायोरिटी, अपनी आवश्यकता, अपने इरादे, थोड़ा हर अपेक्षाओं को उसके साथ जोड़िए।
परीक्षा पे चर्चा 2024 29 जनवरी सुबह 11 बजे।
और ब्रेक बाद आपका फिर से स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आज केंद्रीय मंत्रिमंडल को ईयू भारत व्यापार एवं प्रौद्योगिकी परिषद के तहत सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम, इसकी आपूर्ति श्रृंखला और नवाचार पर कार्य व्यवस्था को लेकर भारत सरकार और यूरोपीय आयोग के बीच 21 नवंबर 2023 को हस्ताक्षर किए गए समझौता ज्ञापन से अवगत कराया गया। इस एमओयू का मकसद उद्योगों और डिजिटल प्रौद्योगिकियों की उन्नति के लिए सेमीकंडक्टर को बढ़ाने की दिशा में भारत और यूरोपीय संघ के बीच सहयोग को और भी मजबूत करना है। सेमीकंडक्टर के क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए सेमीकंडक्टर आपूर्ति श्रृंखलाओं को सुनिश्चित करने और पूरक शक्तियों का लाभ उठाने में जी टू जी यानी कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट और बी टू बी यानी कि बिजनेस टू बिजनेस दोनों द्विपक्षीय सहयोग मदद करेंगे। साथ ही साथ केंद्रीय मंत्रिमंडल ने चिकित्सा उत्पाद विनियमन के क्षेत्र में सहयोग पर भारत और नीदरलैंड, भारत और डोमिनिकन गणराज्य और भारत और इक्वाडोर के बीच आशय ज्ञापन यानी कि एमओआई को मंजूरी दी। इन देशों के नियामक प्राधिकरणों के बीच यह आशय ज्ञापन फार्मास्यूटिकल उपयोग के लिए कच्चा माल, जैविक उत्पादों, चिकित्सा उपकरणों और कॉस्मेटिक उत्पादों सहित फार्मा के संबंध में चिकित्सा उत्पादों के विनियमन की बेहतर समझ की सुविधा प्रदान करेगा। और ये जो विनियामक प्रथाएँ हैं उनमें समावेश से भारत से दवाओं के निर्यात को बढ़ाने में मदद कर सकता है, जिसके परिणाम स्वरूप फार्मा क्षेत्र में शिक्षित पेशेवरों के लिए बेहतर रोजगार के अवसरों के सृजन में सहायता प्रदान कर सकता है। अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में चल रही घटिया नकली दवाओं के मुद्दों से निपटने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर के माध्यम से विनियामक एजेंसियों के बीच बातचीत की सुविधा भी प्रदान की जाती है। अब हम आपको बताएंगे जो दूसरा अहम फैसला लिया गया, क्या कुछ फैसला लिया गया। कैबिनेट ने डिजिटल परिवर्तन के लिए जनसंख्या स्केल पर लागू सफल डिजिटल समाधान साझा करने के क्षेत्र में सहयोग पर भारत और केन्या के बीच समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी। समझौता ज्ञापन का मकसद दोनों देशों के बीच सहयोग और डिजिटल परिवर्तनकारी पहलों को लागू करने में अनुभवों और डिजिटल प्रौद्योगिकियों आधारित समाधानों के आदान प्रदान को बढ़ावा देना है। डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में जी टू जी और बी टू जी यानी कि बिजनेस टू गवर्नमेंट दोनों द्विपक्षीय सहयोग बढ़ाया जाएगा।
दूसरे अहम फैसले, प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सोलहवें वित्त आयोग के लिए संयुक्त सचिव स्तर के तीन पदों, यानी कि संयुक्त सचिव के दो पद और आर्थिक सलाहकार के एक पद के सृजन को मंजूरी दे दी है। इस वित्त आयोग का गठन 31 दिसंबर 2023 की अधिसूचना के माध्यम से संविधान के अनुच्छेद 280 के अनुपालन में किया गया था। आयोग को अपने कार्यों को पूरा करने में सहायता करने के लिए इन नए सृजित पदों की आवश्यकता है। आयोग में अन्य सभी पद प्रदत्त शक्तियों के अनुसार पहले ही सृजित किए जा चुके हैं। और जो दूसरा फैसला, आखिरी फैसला वो ये कि कैबिनेट ने एसईसीएल और एमपीपीजीसीएल के संयुक्त उद्यम के जरिए 660 मेगावाट के ताप बिजली संयंत्र की स्थापना के लिए south eastern coalfields limited और एमबीपीएल के जरिए दो गुना 800 मेगावाट का ताप बिजली संयंत्र स्थापित करने के लिए महानदी कोलफील्ड्स लिमिटेड को इक्विटी निवेश की मंजूरी दे दी है। तो आज जो हमारा विशेष है वो यही है कि कैबिनेट के बड़े फैसले जिस, जिसके बारे में हमने आपको जानकारी दी, वो तमाम फैसले और इन फैसलों के क्या कुछ मतलब हैं आसान शब्दों में हम आपको समझाएंगे, बताएंगे। हमारे साथ इस विषय पर चर्चा करने के लिए एक बहुत ही खास मेहमान और।